नमस्कार दोस्तों, Apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। लेजेंडरी एक्टर अमिताभ बच्चन अक्सर कौन बनेगा करोड़पति में अपनी ज़िंदगी से जुड़े हुए कुछ पहलू शेयर करते हैं। ऐसे में अमिताभ बच्चन ने एक ऐसा पहलू शेयर किया जो आपने आज तक नहीं सुना होगा। आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन हमेशा अदब से बात करते हैं, लेकिन एक समय ऐसा भी था जब उन्होंने अपने पिता हरिवंश राय बच्चन से ऊंची आवाज़ में बात की। आपको बता दें कि उन्होंने अपने ब्लॉग में इस बात का जिक्र किया। उन्होंने बताया कि वह ज़िंदगी से इतने फ्रस्ट्रेट हो गए थे कि रोज़ मिलने वाली चुनौतियों से वह तंग आ रहे थे। उन्हें यह नहीं पता था कि आने वाले कल में उन्हें क्या करना है। जद्दोजहद से इतने परेशान हो गए थे अमिताभ बच्चन कि उन्होंने अपने पिता से एक बेतुका सवाल कर लिया। बिग बी ने अपने ब्लॉग में इसका जिक्र करते हुए आगे बताया है कि वह इतने फ्रस्ट्रेट हो गए थे कि उन्हें कई बार काफ़ी गुस्सा आ जाता था। ऐसे में उन्होंने अपने पिता से यह सवाल किया कि आपने हमें पैदा ही क्यों किया। जिंदगी में पहली बार उन्होंने अपने पिता से ऊंची आवाज़ में चिल्लाकर यह सवाल किया था कि आपने हमें पैदा क्यों किया। आपको बता दें कि इसके जवाब में हरिवंश राय बच्चन, जो हमेशा अपनी लेखनी में खोए हुए रहते थे, उन्होंने अमिताभ की तरफ देखा और आराम से बैठे रहे। हर तरफ सन्नाटा था। अमिताभ इसका जवाब लेने के लिए काफ़ी देर खड़े रहे। जब कोई जवाब नहीं मिला तो अमिताभ उस कमरे से बाहर चले गए और जाकर सो गए। अगली सुबह अमिताभ बच्चन के पिता जवाब के साथ तैयार थे। जवाब एक पेपर पर लिखा हुआ था। वह उस पेपर को पकड़ाकर वहां से चले गए। पेपर पर लिखा था, नई लीक। यह एक कविता थी। उस कविता में अमिताभ बच्चन के पिता हरिवंश राय बच्चन ने लिखा था, मेरे बेटे ने पूछा कि हमें पैदा क्यों किया। ना तो मेरे पिताजी ने मुझसे पूछकर पैदा किया था, ना उनके बाप ने, ना उनके बाबा ने, ना उनके बाप ने उनसे पूछकर उन्हें पैदा किया था। तुम ही एक नई लीक धरना, अपने बेटों से उन्हें पूछकर पैदा करना। इस कविता में हरिवंश राय बच्चन ने लिखा, जिंदगी और ज़माने की कश्मकश से घबराकर मेरे लड़के मुझसे पूछते हैं हमें पैदा क्यों किया, और मेरे पास इसका इसके सिवा कोई जवाब नहीं। मेरे बाप ने भी मुझसे बिना पूछे मुझे पैदा किया था, और मेरे बाप से बिना पूछे उसके बाप ने, और मेरे बाबा से बिना पूछे उनके बाप ने। जिंदगी और ज़माने की कश्मकश पहले भी थी, अब भी है, शायद ज़्यादा आगे भी होगी, शायद और भी ज़्यादा। तुम नई लीक धरना, अपने बेटों से पूछकर उन्हें पैदा करना। इसके बाद अमिताभ ने बताया कि उन्हें एक लाइफ लेसन मिल गया था। उन्हें समझ में आ गया था कि ज़िंदगी में बहाने देने से कुछ नहीं होगा। हर सुबह अपने साथ एक नया चैलेंज होता है। या तो आप कुछ सीख कर आगे बढ़ते हैं या तो सरेंडर कर देते हैं।
यही जीवन का मूल मंत्र है। हम आशा करते हैं कि यह मूल मंत्र आपके भी काम आएगा और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।